Hello guys, welcome to coding scenes. आज की टॉपिक है Box Sizing, क्योंकि CSS में विड्थ और हाइट का काम चलते रहता है, तो फिर अगर विड्थ और हाइट के साथ डील कर रहे हैं तो Box Sizing के बारे में जानना ज़रूरी है, क्योंकि आपकी एलिमेंट कैसे साइजिंग हो रही है ये Box Sizing डिसाइड करता है। अब एक बार एग्जांपल के लिए चलते हैं कोड में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने मशीन लर्निंग कोड लिखी है, एक डिव है जिस पे बॉक्स वन क्लास अटैच है और इसके अंदर this is my home plot है, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे ऐसे दिख रहा है, ठीक है। अब पता नहीं बेसिकली बेसिकली क्यों बोलता हूँ, लेकिन यहाँ पे देखिए अब इसको थोड़ा फूल माला चढ़ाते हैं क्योंकि ये ऐसे दिख रहा है, this is my home plot. मैं क्या करूँगा, CSS में जाऊँगा, डॉट बॉक्स वन क्लास पे मैं विथ हंड्रेड परसेंट अटैच कर देता हूँ, जितनी खरीद रहा ज़मीन उतना चाहिए मुझे। हाइट मैं दे देता हूँ हंड्रेड पिक्सल, ठीक है। सो हाइट, हाइट हंड्रेड पिक्सल है। बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ, लेट्स से बैकग्राउंड कलर रेड दे देता हूँ। रेड सही नहीं है, एक काम करते लाइट कलर देते हैं कुछ, ठीक है। अभी सही है। अब देखते हैं, हम्म, अब सही दिख रहा है, this is my home plot. अब इतना मेरा ज़मीन है, अब मुझे ना चारों ओर गार्डनिंग करनी है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, padding, ठीक है, मुझे दस पिक्सल चलेगा, ओके। अब देखते हैं, हम्म, अब सही दिख रही है, लेकिन अब मुझे क्या करना है, इसके ऊपर बॉर्डर भी अटैच करना है, लेट्स से, ताकि अंदर कोई घुस ना पाए, ठीक है। तो मैं ले रहा पाँच पिक्सल सॉलिड और यहाँ पे लिख रहा डॉटेड, यहाँ पे डॉटेड लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे लिख रहा कोई भी कलर का एग्जांपल सी सी सी, ठीक है, ओके, अब ये सही है। अब मैं क्या कर रहा, इसको सॉलिड कर दे रहा क्योंकि मज़ा नहीं आया, रिफ्रेश, ठीक है। अब यहाँ पे देख रहे हैं कि अभी तक मेरा स्क्रॉल बार नहीं आ रहा था वर्टिकल, लेकिन अब ये स्क्रॉल आने लगा है, राइट। यानी कि अब मेरा ज़मीन बढ़ रहा है, है ना। अब कैसा है कि मैं, मुझे, मुझे जितना ख़रीदना है उतना ही चाहिए था, लेकिन अब मेरी रिक्वायरमेंट बढ़ गई, तो क्या हुआ, ये बढ़ गया इसका साइज़। तो ये अलाउ नहीं होगा, मुझे इसके लिए ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे, राइट, क्योंकि ये स्क्रॉल भी आ रहा है। अब मैं इस इतना पैसा देना नहीं चाहता, तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, मैं इस पर कुछ ऐसा करूँगा कि मेरा बेसिकली इस पर भी क्या हो रहा है, ये देखिए मैंने क्या लगाया था, लेट्स से मैं मार्जिन भी अटैच कर देता हूँ, ठीक है, मार्जिन टेन पिक्सल। अब देखते हैं क्या हो रहा है। तो ये देखिए मार्जिन, ठीक है, सो बेसिकली शहर से, शहर से दस, अ, पिक्सल दूर, ठीक है, मेरा घर है, प्लॉट है, इस पे गार्डनिंग कर रहा हूँ और this is my home plot, यहाँ मैं घर बनाऊंगा। अब ये इतना जो एरिया बढ़ गया, ठीक है, ये दूरी से ही है, लेकिन जो एरिया बढ़ रहा है, अगर मैं इंस्पेक्ट करूँ तो मुझे पैसा ज़्यादा देना पड़ेगा, राइट। ये देखिए अभी कितना बन रहा है, अगर मैं इस पर इंस्पेक्ट करूँ तो आप देख सकते हैं नीचे जो दिख रहा है three four zero into one three zero, right. अब हाइट मेरा हंड्रेड पिक्सल था, हाइट कितनी बढ़ गई है, हाइट एक सौ तीस हो गई है, है ना। और हाइट एक सौ तीस की हो रही है इसलिए क्योंकि मैंने padding दे दिया, ठीक है, बॉर्डर दे दिया, मार्जिन दिया, ठीक है, मार्जिन तो बस दूरी कर रहा है ना, ये मेरा एक्सपेंड नहीं कर रहा। तो बॉर्डर पाँच पिक्सल, padding दस पिक्सल, ये अप्लाई हो रहा है। अगर मैं देखूँ तो ये मेरा बॉक्स मॉडल बना है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बेसिकली मार्जिन दस पिक्सल है, ठीक है, चलेगा, लेकिन बॉर्डर पाँच पिक्सल ऊपर नीचे लेफ्ट राइट चारों ओर है, ठीक है। उसके बाद padding भी चारों ओर है। फिर मेरा कंटेंट है तीन सौ दस, ठीक है, विथ मेरा तीन सौ दस है, हाइट कितना है वन हंड्रेड पिक्सल, यानी कि अब मेरा कंटेंट यहाँ से कैलकुलेट हो रहा है, राइट, यहाँ से। तो अब मेरे कंटेंट का साइज़ कितना हो गया। सो ये मेरा सी एस एस प्रॉपर्टीज़ है और ये जो बना है, ठीक है। तो अब बेसिकली अगर मैं यहाँ पे देखूँ इंस्पेक्ट करके तो मुझे क्या मिल रहा था, एक बार देख लेते हैं। ये देखिए क्या मिल रहा है, three forty into one thirty, यहाँ पे देखिएगा आएगा यहाँ पे three forty into one thirty. So अब मेरा जो ज़मीन हो रहा है टोटल ये हो रहा है three forty into one twenty. अब ये कैसे हो रहा है, ये क्या है, ये विथ है, ये हाइट है, ठीक है, और ऊपर से स्क्रॉल बार भी है, अलग चीज़ है। तो देखिए मैंने हाइट कितना दिया था, हंड्रेड, हंड्रेड पिक्सल, ठीक है। तो ये हंड्रेड पिक्सल से वन ट्वेंटी कैसे हुआ? तो अभी ऐसा समझिए कि बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर जो Box Sizing है एक प्रॉपर्टी अप्लाई होती है, ठीक है, ये अप्लाई होती है content-box, ठीक है। content-box क्या बोलता है कि आपका जो बेसिकली जो एलिमेंट है या बॉक्स बेसिकली मेरे क्या एलिमेंट है, तो content-box अगर अप्लाई होगा, ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट इस पर Box Sizing property set होती है जिसका वैल्यू क्या रहता है content-box. यह क्या बोलता है कि जो भी आप डेवलपमेंट या जो भी कंटेनर साइज एलिमेंट बना रहे हैं उसका साइज़ कैसे साइज़ कैसे कैलकुलेट होगा, ऐसे होगा। पहले तो आपका जो, जो भी एरिया है, ठीक है, एरिया प्लस, ठीक है, आपका जो भी padding है यहाँ पे, ठीक है, इसके पास, तो padding प्लस क्या होगा यहाँ पे बॉर्डर, ये से कैलकुलेट होगा, ठीक है, चाहे वो हाइट हो चाहे विड्थ हो। तो मैं विड्थ अगर कैलकुलेट करूँगा तो क्या आएगा, यहाँ पे मेरा एरिया कितना है, let's say three ten, right, three ten है। अब प्लस एरिया मतलब क्या, विड्थ बोल रहा हूँ, ठीक है, एरिया विड्थ कितना थ्री टेन, padding कितना है, padding मेरा टेन है दोनों side, so ten into two कितना हुआ ट्वेंटी, प्लस बॉर्डर कितना है दोनों साइड पाँच पाँच पिक्सल है, यानी कि फाइव इंटू टू। अब कितना हुआ ये three hundred plus twenty plus ten कितना हुआ थर्टी, और टेन कितना हुआ फोर्टी, राइट। सो कितना हुआ ये थ्री फोर्टी, राइट। अपने को कितना मिल रहा है विथ इतना ही मिल रहा है। अब हाइट देखते हैं, ठीक है, यही चीज़ अगर आप हाइट देखेंगे यहाँ पे, मैं हाइट यहाँ पे देख रहा, तो हाइट कितना हो रहा है, हाइट कितना मैंने दिया था इनिशियली हंड्रेड पिक्सल, राइट, ये मेरा हाइट है हंड्रेड पिक्सल, ठीक है। तो हाइट कैसे हो रहा है हंड्रेड पिक्सल प्लस, ठीक है, अभी हम नीचे जा रहे हैं, पहले कैसे थे ऐसे देख रहे थे, ठीक है। हाइट कैसे हो रहा है हंड्रेड पिक्सल, ठीक है, मैंने हाइट दिया था hundred pixel plus ten, right, और टेन कितना हुआ बेसिकली कितना हुआ, एक बार हाइट देख लेते कितना बता रहा था, ओके, ये 130 बता रहा है, सो मैंने यहाँ पे गलत लिखा था, इसको 130 कर देते हैं। ये हाइट कितना है, 130, ठीक है। अब मैंने कितना दिया था, 100, ओके, सो हाइट 100 प्लस, ठीक है, 100 प्लस कितना, ये 10, 10 इंटू 2 कितना हुआ, 20, राइट, 20 प्लस कितना हुआ, ये अपना बॉर्डर क्या है, 5, 5 यहाँ 5 यहाँ, ऊपर नीचे, राइट। जैसे हमने padding का 10 नीचे 10 ऊपर लिया, तो ये भी padding 5 padding ये, राइट। padding कैसे, जो भी आप अप्लाई करते हो कैसे लगता है, बेसिकली टॉप राइट राइट, उसके बाद बॉटम, उसके बाद लेफ्ट, ठीक है, क्लॉकवाइज घूमता है, राइट, ऐसे क्लॉकवाइज। तो जैसे मैंने यहाँ पे दिया है ना सिंपल, ये ये मैंने दे दिया 10 पिक्सल, तो कैसे यहाँ पे है बेसिकली ये कैलकुलेट होता है टॉप, ठीक है, उसके बाद राइट, फिर बॉटम, फिर यानी 10 पिक्सल 10 पिक्सल 10 पिक्सल 10 पिक्सल। तो हम किसका देख रहे हैं, टॉप का देख रहे हैं, बॉटम का, तो 10 10, ठीक है। यहाँ पे किसका padding, बॉर्डर कितना 5 5, तो कितना हुआ 10 हुआ, तो 10 पिक्सल। अब कितना हुआ 30, सो टोटल कितना हुआ 130, राइट। इसलिए हाइट मेरा कितना आया 130। और आप देख सकते हो बेसिकली अगर मैं इंस्पेक्ट करूँ यहाँ पे तो ये बॉक्स यहाँ, यहाँ ध्यान दीजिएगा, मुझे कितना दिखा रहा है, box div into box one three forty into one thirty. So ऐसे कैलकुलेट हुआ। ये कब हुआ, content-box में। ये क्या बोलता है आपका एरिया, ठीक है। साइजिंग कैसे कैलकुलेट होती है आपकी, जो भी आपका कंटेंट एरिया है, चाहे विथ और चाहे height, plus padding plus border. Margin include नहीं होता, क्योंकि मार्जिन बेसिकली आप बोल रहे हो कि उससे दूरी चाहिए, आप स्पेस नहीं ले रहे हो, आप कह रहे हो दूरी चाहिए, लेकिन border plus padding plus content include होता है, ठीक है। समझ में आ गया। अब एक काम करते हैं, इसको फिक्स कैसे करेंगे, यहाँ पे सिंपली हम क्या करेंगे, अगर आप देखोगे बॉर्डर, ठीक है, या फिर सॉरी Box Sizing करेंगे और content-box लिखेंगे तो आप देखोगे बाय डिफ़ॉल्ट ये रहेगा। रिफ्रेश करूँगा, ये देखिए, है ना, अभी भी मेरा स्क्रॉल बार नीचे आ रहा है। अब मैं क्या करूँगा, इसको बल्क कर दूंगा border-box, ठीक है। तो मैंने क्या लिखा, border-box. अब जैसे ही border-box करता हूँ, मतलब मैं कह रहा कि एक बॉर्डर के लेवल पे बॉक्स चाहिए, ठीक है। तो अब मैं क्या बोल रहा, रिफ्रेश किया, अब क्या जो अभी भी स्क्रॉल आ रहा है, थोड़ा सा आ रहा है, वो क्यों आ रहा है, मार्जिन। और मार्जिन का सेंस बनता है, राइट। मार्जिन इसमें इंक्लूड नहीं होता कंटेंट border box में, क्योंकि मार्जिन क्या बोलता है कि आपको अगर नहीं चाहिए, ठीक है, इससे दूर तो आप मत दो, राइट। इसमें हाइट और विड्थ का कोई मतलब नहीं। आप कह रहे हो कि आपको इससे स्क्रीन से इतना दूरी चाहिए, इसलिए अगर लेट्स से मैं इसको कमेंट आउट कर दूँ, चलिए मैं मार्जिन को कमेंट आउट कर देता हूँ, ठीक है। अब देखिए एग्जैक्टली सही हो जाएगा। रिफ्रेश, ये देखिए, है ना, अब मेरा कोई स्क्रॉल बार नीचे नहीं आ रहा और एग्जैक्टली फिट हो रहा है कंटेंट। और अगर आप देखिएगा टोटल जोड़कर तो भी सेम हो रहा है, राइट। यहाँ पे हम चाहे तो कैलकुलेट भी कर सकते हैं, इसको यहाँ पे देख लेते हैं। अभी मेरा क्या है, Box Sizing border-box है, ठीक है। यानी कि अब यहाँ पर जो मेरा एरिया होगा, ठीक है, वो क्या होगा, एरिया होगा मेरा टोटल इंक्लूडेड होगा, ठीक है, प्लस नहीं होगा, इसमें कंबाइन होंगी, ओके। यानी कि अब यहाँ पर एरिया कितना 70, पहले विथ लेते हैं, कितना दिख रहा है 280, ठीक है। सो 280 प्लस कितना है ये 10, और 10 कितना हुआ 20 प्लस 5 5 10, राइट। सो ये मेरा कितना हुआ टोटल 30, और फिर ये 3 यहाँ पे होगा 310, राइट। अब मैं यहाँ पे कंपेयर कर लेता हूँ, ये देखिए क्या दिख रहा है एरिया, यहाँ पे देखिएगा ध्यान से 310, राइट। हाइट का देख लेते हैं, हाइट कितना दिखा रहा है 100, 100 आ रहा है कि नहीं। अब देखिए एच, अब ये यहाँ पे क्या मतलब border-box मतलब क्या इंक्लूड रहेगा हाइट, ठीक है, मतलब padding प्लस आपका जो भी है एग्जाम्पल क्या ले रहे थे बॉर्डर इंक्लूड रहेगा, ठीक है, प्लस आपका जो भी है विथ और हाइट इसमें इंक्लूडेड रहता है। अब यहाँ पे देखिए हाइट ले रहे हैं, ये हाइट है, ये विथ था, ठीक है। सो हाइट मतलब 70 ऑलरेडी लिखा हुआ है, प्लस कितना ये क्या है अपना, ये अपना border, right. So five by five into five ten, ठीक है, सॉरी फाइव इंटू टू दो फाइव है टेन, और फिर यहाँ पे अपना कितना आ रहा है padding, padding दो है, सो टेन इंटू टू कितना हुआ ट्वेंटी। अब कितना आ रहा है ये आ रहा है hundred, right, thirty plus seven, so thirty ये हुआ हंड्रेड। तो अब बेसिकली कितना आ रहा है three hundred into one zero zero, हमने हाइट कितना दिया था वन ज़ीरो ज़ीरो, राइट। और आप एग्जैक्टली देख रहे हो एग्जैक्टली यही आ रहा है। ध्यान क्या रखना है, अब बेसिकली आपको ज़मीन का पैसा कम देना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि अब आप टोटल बोल रहे हो, आप कह रहे हो कि जो भी मेरा एरिया है, ठीक है, उसमें मैं जो भी गार्डनिंग करूँ ये करूँ सब उसमें इंक्लूडेड है। यानी कि आपने एक ज़मीन लिया, अब उसी में आप कह रहे हो गार्डनिंग कर रहे हो। पहले आप क्या कर रहे थे, मैंने एक ज़मीन लिया, अब मैं गार्डनिंग करूँगा, तो आप बाहर का स्पेस चुन रहे थे। ये किस में हो रहा था, content-box में। border-box में आप क्या कहते हो, अपने बॉर्डर में रहते हो, ठीक है। यानी कि आपने एक ज़मीन लिया, अब आपको गार्डनिंग करनी है, ठीक है, तो इसके अंदर का स्पेस बनाओ कि ये आपका गार्डनिंग करेगा, यहाँ घर रहेगा, आप बाहर मत बनाओ, ठीक है, उससे आपका स्पेस ज़्यादा होगा। यानी कि अगर आपने कंटेनर इतना बड़ा लिया तो इसके अंदर ही जो करना करो, इसको क्या बोलते हैं, border-box. अगर आपने कंटेनर लिया, आप कह रहे हो कि padding टेन पिक्सल, यानी आप बाहर जा रहे हो, तो बेसिकली ये भी हाइट, ये भी जो एरिया वो कैलकुलेट होगा, राइट, तो आपको इसका ही पैसा देना पड़ेगा। तो इससे क्या समझ में आया कि जब भी आपको ऐसे चुनना है तो आप क्या चुनोगे, border-box. और बाय डिफ़ॉल्ट क्या चुनना चाहिए, border-box चुनना चाहिए, ताकि आपका हाइट और विथ इंक्लूडेड कैलकुलेट हो, यहाँ पे इंक्लूड होके कैलकुलेट हो। सो ये क्या था, Box Sizing. अब यहाँ पे ऐसे भी होता है कि इवन दो आप चाहे तो कब कब नहीं करना, एग्जांपल आप फॉर्म क्रिएट कर रहे हो, ये हमेशा नहीं बॉर्डर Box Sizing हमेशा नहीं यूज़ करना रहता है, कब यूज़ करना रहता है, Box Sizing कब काम नहीं करेगा, जब आपने हाइट और विथ नहीं दिया। Let's say अगर आपने विथ और हाइट नहीं दिया तो आप Box Sizing कोई काम नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि तब आप कह रहे हो कि कुछ है ही नहीं मेरा, आप ज़मीन ही नहीं ले रहे हो, तो Box Sizing क्यों अप्लाई होगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा, एग्जाम्पल के लिए मैं फॉर्म लिख रहा, ठीक है, फॉर्म है नॉर्मल से, और मैं यहाँ पे इनपुट या फिर टेक्स्ट एरिया ये बनाया। अब देखिए बेसिकली इसको हटा देते हैं, तो आप यहाँ पे देखोगे कैसा हो रहा है मेरा, ये फॉर्म है, टेक्स्ट एरिया यहाँ पे आ रहा है। लेट्स से मैंने फॉर्म यहाँ पे दिया, कितना दिया, विथ हंड्रेड परसेंट, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि बेसिकली मेरा टेक्स्ट एरिया कंप्लीट में आए, ठीक है। और यहाँ पे मैं क्या दे रहा, टेक्स्ट एरिया, ये क्या दे रहा, विथ हंड्रेड परसेंट। तो अब देखते कैसा आता है, रिफ्रेश, ये देखिए ये स्क्रॉल आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि बेसिकली यहाँ पे हमें क्या देना चाहिए, Box Sizing. तो मैं यहाँ पे क्या दूंगा, Box Sizing, क्या दूंगा, border-box. मैं चाहता हूँ कि फॉर्म के अंदर ही जो इसका हाइट विड्थ सब कैलकुलेट हो। अब रिफ्रेश करता हूँ, देखिए अब चला गया, अब ये बाहर नहीं आ रहा, राइट। यही मैं अगर नॉर्मल कर दूँ या content, basically by default content box होता है, तो आप देखिए स्क्रॉल बार आ रहा है नीचे। तो ये आपको यहाँ पे यूज़ करना चाहिए, राइट। और भी बहुत सारे केसेस हैं, कभी-कभी इंटरव्यू में पूछ देता है, बेसिकली आपको क्वेश्चन दे देगा, क्या करेगा, इसको हटा देते कंप्लीट, क्वेश्चन आपको देगा ऐसे, इसको कंप्लीट में हटा रहा हूँ, let's say question है, ठीक है, नॉर्मली ये मैं हटा दे रहा, क्लियर कर दे रहा, ओके। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट कोई क्लास नहीं है, एक काम करते बाय डिफॉल्ट मैं लेफ्ट और राइट क्लास बना देता हूँ, ठीक है। तो let's say मेरे पास लेफ्ट और राइट क्लास है, ये नॉर्मली ऐसे समझ लीजिए, ओके। ये दोनों क्लास है मेरा। और मैं क्या कर रहा, नॉर्मली कुछ नहीं, नॉर्मल सा डिव क्रिएट कर रहा, ठीक है, नॉर्मल सा डिव, उसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। अब मैं क्या दूंगा इसको, यहाँ पे नॉर्मल डिव, ठीक है, ये डिव है मेरा और यहाँ पे डिव है, ठीक है। ये मैं क्लास दे रहा, इसको दे रहा लेफ्ट, इसको दे रहा राइट, ठीक है। ये कह रहा this is my left content, ठीक है, ये, और दिस यहाँ पे दे रहा this is my right content. ये क्वेश्चन है, ठीक है। नॉर्मली आप यहाँ पे देखोगे तो क्या दिखेगा, this is my left, this is my, दो डिव है। अब मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे देखिए, लेफ्ट है, क्लास है, नॉर्मली बैकग्राउंड कर दिया, फ्लोट लेफ्ट किया, विड्थ सेवेंटी फाइव परसेंट दिया और इसका width twenty five. Basically complete screen size का विड्थ हंड्रेड परसेंट रहता है, आप डिवाइड कर सकते हो जैसा ही लाइन करना है। तो मैंने सेवेंटी फाइव इसको दिया, ट्वेंटी फाइव इसको दिया, टोटल मिला के हंड्रेड हो रहा है, हंड्रेड हो रहा है, राइट। यहाँ पे मैंने padding दे दिया फाइव पिक्सल, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि अगर मैं padding हटाऊँ, ठीक है, तो ये सही काम कर रहा है, ये देखिए लाइन हो जाती है, एक के नीचे एक नहीं आता है ना। वही मैं अगर padding दे दूँ तो क्या होता है, ये this is my right content नीचे आ जाता है, अलाइन नहीं होता। अब मुझे कुछ भी यूज़ नहीं करना, फ्लेक्स ये सब वो सब, ठीक है। Let's say आप नाइनटीन नाइन्टीज़ में रह रहे हो या नाइनटीन नाइन्टी फाइव में, आपको अलाइन करना है, कैसे करोगे? सिंपल सा प्रॉपर्टी जो हमने पढ़ा है। हम क्या करेंगे, हम चाहते हैं कि जो padding आ रहा है, पहले आप इंस्पेक्ट करके देख लोगे, राइट। आप देखोगे क्या, ये बेसिकली padding कहाँ पे आ रहा है, एग्जैक्टली एक्सीड कर रहा है इसका। इसका अभी कैलकुलेशन कैसा हो रहा है, इसका विथ का, इसका हो रहा है padding, ठीक है, प्लस इसका जो एक्चुअल साइज़ है विथ। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, Box Sizing कर दूंगा। सबसे इंपॉर्टेंट वैल्यू क्या है, बॉक्स, border-box. और जैसे ही करूँगा ये देखिए लाइन हो गया, राइट। यानी कि बेसिकली इसके ऊपर मैं अगर Box Sizing स्विच ऑफ करूँगा तो नीचे आ जाता है, ऑन करूँगा तो ये आ जाएगा। यानी कि अब क्या हो रहा है, इसका विथ प्लस padding एक साथ ही एक मतलब टोटल एरिया में इंक्लूड हो रहा है, राइट। और मैं अगर ऑफ करता हूँ तो इसका विथ अलग आर इंक्लूड हो रहा है और padding ऊपर से इंक्लूड हो रहा है, राइट। यानी कि विथ अब ये हो गया, ऊपर से आप ले रहे हो पैसे, मतलब ज़मीन ले रहे हो, एक्स्ट्रा ज़मीन ले रहे हो। मैं चाहता हूँ कि टोटल ज़मीन जो ले रहा हूँ उसी में padding और विथ आ जाए, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, border-box, राइट। इससे आपको एक्स्ट्रा पैसा नहीं देना पड़ेगा। सो आई होप आप ये कंसेप्ट समझे होंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you so much, bye bye.